पूर्व राजनयिक सुरेश कुमार गोयल साहब भी हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है। सुरेश गोयल साहब, मैं आपसे ये पूछना चाहती हूँ कि नो फ्लाई जोन से अब बचता नजर आ रहा है नेटो और बाकी जो वेस्टर्न ताकतें हैं वो भी कह रही हैं कि Ukraine की ये डिमांड तो हम पूरी नहीं कर पाएंगे और उसके पीछे बहुत पुख्ता कारण भी है।
आ, जी। आ, देखिए, साफ जाहिर है कि नेटो को जो Ukraine की सपोर्ट मिल सकती है उसकी भी एक लिमिट है और वो लिमिट जैसे कि कर्नल दारवीर सिंह ने समझाया, आ, कोई नहीं चाहता है कि ये जो युद्ध है Ukraine के साथ में ये तीसरे विश्व युद्ध में बदल जाए, क्योंकि तीसरा विश्व युद्ध अगर हुआ तो वो जाहिर सी बात है कि परमाणु युद्ध होगा, तो कोई नहीं चाहता है ये।
हम्म।
आ, दरअसल बात यह है कि आ, अगर मैं इसका थोड़ा सा समझाने की कोशिश करूं कि Ukraine की मंशा क्या है।
हम्म।
Ukraine ने शुरू से ही, अगर हम देखें कि जब ये वॉर शुरू हुई उससे पहले से ही Ukraine काफ़ी देर से कोशिश कर रहा है कि उसको नेटो की मेंबरशिप मिल जाए।
जी।
नेटो ने कुछ थोड़े से भरोसे भरोसा नहीं, मेरा ख्याल है मिसलीड किया एक तरह से। वो हिंदी में कहावत है कि झाड़ पर चढ़ा दिया कि भाई तुमको दे देंगे, ये करेंगे, ये नहीं करेंगे, कोई पक्की सी बात नहीं करी। और Ukraine को भरोसा रहा कि उसके उसके साथ में नेटो है, लेकिन नेटो की साथ जैसे आप देख रही हैं लिमिट है।
हम्म।
और रूस को ये पक्का करना था कि नेटो का हिस्सा Ukraine नहीं बने। उसकी लंबी हिस्ट्री है उन्नीस सौ इक्यानवे से लेकर के, वो जब मौका होगा तब बात करेंगे।
बिल्कुल। बिल्कुल।
लेकिन अभी नेट Ukraine की स्थिति ये हो गई कि Ukraine को नेटो वाले मिलिट्री मदद तो देंगे, प्लेन भी देंगे, और उनको मेरे ख्याल है पोलैंड जो है वो रशियन मेड एयरक्राफ्ट दे भी रहा है, सवेरे जो मैंने न्यूज़ पढ़ी थी, लेकिन no boots on the ground, कुछ जी।
बिल्कुल, सेना नहीं देंगे, नेटो सेना नहीं देगा। अमेरिका ने भी साफ कह दिया है कि सेना तो वहां नहीं भेजेंगे, आर्थिक मदद और मिलिट्री मदद जो हो पाएगी वो जरूर करेंगे। लेकिन Ukraine की समस्याएं बढ़ती जा रही हैं और ज़ेलेंस्की लगातार नई नई मांगे रख रहे हैं अमेरिका के सामने।
ABP News आपको रखे आगे।